Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ
एक बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट का रिव्यू जो कि है wet and dry vacuum cleaner. इस तरह के जो vacuum cleaner होते हैं ये आपको घर पर ही professional cleaning का एक्सपीरियंस देते हैं। आप अगर अपना सोफ़ा ड्राई क्लीन करना चाहते हैं, बेड ड्राई क्लीन करना चाहते हैं, फ्लोर को डीपली क्लीन करना चाहते हैं तो इस तरह के vacuum cleaner काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। तो चलिए देख लेते हैं किस तरह के फीचर्स हैं और किस तरह से ये प्रोडक्ट काम करता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा।
आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अमेरिकन Micronic का wet and dry vacuum cleaner, जिसका मॉडल नंबर मैं यहाँ पर डिस्प्ले में दे दे रही हूँ। यहाँ पर इसमें जो चीज़ें मिली हैं वो मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ, साथ ही आपके अनबॉक्स भी कर रही हूँ। सबसे पहले instruction booklet and warranty card है। इसके बाद यहाँ पे दो व्हील मुझे मिले हैं जो बड़े वाले व्हील हैं। उसके बाद ये होस पाइप है जो काफ़ी अच्छे से स्ट्रेच हो जाती है, ये एक्सटेंडेबल पाइप है। इसके बाद इसकी मेन बॉडी ये देखिए इस तरह से पूरा पैक होके आया था, तो इसे मैं निकाल देती हूँ और इसके बाद इसको मैं चेक करके आपको बताती हूँ इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें और हैं। तो ये देखिए स्टेनलेस स्टील और ब्लैक कलर की ये बॉडी है इसकी, काफ़ी हेवी है। इसके साथ यहाँ पर ये ब्रश हमें मिल जाता है जो कि फ्लोर क्लीन करने के लिए यूज़ होता है। इसमें दो तरह के, एक में ब्रशेस हैं, एक में वाइपर वाला है, तो ये आप लगा सकते हैं इसमें। इसके बाद ये होस पाइप के साथ आप एक्सटेंडेबल रॉड जो है उसको लगाकर इस तरह से ये वाइपर आगे लगा सकते हैं। इसकी बॉडी इस तरह की stainless steel and black colour में है, हैंडल इसका रेड कलर का है। यहाँ पर साइड में आप देख सकते हैं इस तरह के फ्लैप है, जब से ओपन करते हैं तो अंदर इस तरह से इसके हेड में हेपा फिल्टर लगा होता है। इसके अंदर कुछ और चीज़ें भी हैं, जैसे ये डर्ट बैग, तो इसके ऊपर होल बना हुआ है जिसके थ्रू से अटैच करेंगे। इसके साथ ही कुछ और स्मॉल अटैचमेंट हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट एरिया को क्लीन करने के काम में आते हैं। साथ ही दो स्मॉल व्हील हैं जो इसके फ्रंट में लगने वाले हैं, तो फोर व्हील इसमें लगते हैं, दो फ्रंट में और दो बैक में। इसके साथ एक और ब्रश मिलता है जो कि ड्राई वैक्यूमिंग के काम आता है, कारपेट सोफ़ा वगैरह को ड्राई क्लीन करने के लिए। इसका जो ड्रम है वो 21 लीटर की कैपेसिटी का है और स्टेनलेस स्टील का है। साथ ही इसकी जो पावर है वो 1600 वॉट की है। तो ये देख सकते हैं आप, स्टेनलेस स्टील बॉडी है तो क्लीन करना काफ़ी इजी है। यहाँ पर ऊपर आप एक होल देख सकते हैं और एक होल इसका लिड में है। तो ये मैं बाद में बताऊंगी किस तरह से इसको असेंबल आप कर सकते हैं यूज़ करने के लिए। तो सबसे पहले मैं लगा रही हूँ यहाँ पे व्हील, तो ये बैक साइड के जो बड़े व्हील हैं वो लगा दिए और बहुत इजी है इनको लगाना। इसके बाद फ्रंट के दो व्हील लगा देंगे और इसके बाद इसको मूव करना काफ़ी ईजी हो जाएगा। इसके साथ ही इसमें एक ये फ़िल्टर बैग आता है जिसमें डस्ट कलेक्ट होती है और नीचे से इस तरह का एक क्लिप लगा होता है जिसको ओपन करके आप इसको एम्प्टी कर सकते हैं। तो इस तरह इसको अभी मैं लगा देती हूँ और ऊपर से जो ये होल है इसके थ्रू आप यहाँ पे अंदर ये जो ब्लैक
इसका पॉइंट देख रहे हैं, इसके साथ इसको अटैच कर देंगे और ये हमारा फ़िल्टर इसके साथ फिक्स हो जाएगा। इसके बाद जो अपर बॉडी है उसको हम अंदर इस तरह से फिक्स कर देंगे। इसमें कुछ भी और नहीं करना, हेपा फ़िल्टर ऑलरेडी इसमें लगा हुआ है तो वो लगे रहने देंगे। इसके बाद यहाँ पर ये स्लॉट बना हुआ है, क्लिप को जस्ट इस तरह से अप करके हम इस तरह से प्रेस कर देंगे और ये लॉक हो जाएगा। इस मशीन में आपको दो होल देखने को मिलेंगे, जो लिड के साथ में है वो ब्लोअर का काम करता है और नीचे वाला मेन वैक्यूमिंग के लिए यूज़ होता है। लिड पर इसके इस तरह से आप देखिए रेड बटन है जो कवर के साथ में है तो शॉक प्रूफ है। इसमें एक ही बटन आता है इस तरह का। इसके बाद इसकी वायर चेक कर लेते हैं। वायर की लेंथ काफ़ी अच्छी है तो आपको इजी रहेगा काम करने के लिए, बार बार आपको प्लग चेंज करना नहीं पड़ेगा। तो इस, इस तरह से आपको ये वायर मिल जाती है काफ़ी लंबी सी। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसका होस पाइप है, इसमें भी एक इस तरह का पॉइंट है जिससे आप वैक्यूम को थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं। स्टेनलेस स्टील बॉडी के साथ में जो होल है इसे होस रिसेप्टल कहते हैं, जहाँ पर आप होस पाइप को लगा सकते हैं। उसको लगाना भी काफ़ी इजी है। इसके साथ इसमें दो तरह के जो ब्रश आते हैं उनको डिफरेंट काम के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे ये वाला ब्रश आप ड्राई क्लीनिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं जब आप वैक्यूम कर रहे हैं, और ये दूसरे जो ब्रश हैं इनको आप फ्लोर पर वेट क्लीनिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें एक में वाइपर बना हुआ है और एक में ब्रश बना हुआ है, तो उसको निकालना और लगाना काफ़ी इजी है। साइड में इस तरह के क्लिप हैं जिसके थ्रू आप इसको अटैच कर सकते हैं। इस तरह से ये दो ब्रश मिल जाते हैं जो वेट एंड ड्राई क्लीनिंग के टाइम पे आप चेंज करके यूज़ कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पे जो ये कारपेट क्लीनिंग के लिए यूज़ हो रहा है ब्रश, वो मैं यूज़ कर रही हूँ। उस तरह से मैंने लगा दिया है। अभी मैंने इसमें कोई एक्सटेंडेबल रॉड नहीं लगाई है, बट आप चाहें तो उसको बढ़ाकर इस तरह से लंबा कर सकते हैं, तो आपको झुकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें दो एक्सटेंडेबल रॉड आती हैं तो उसकी लेंथ आप और भी बढ़ा सकते हैं। प्लग पे मैंने लगा दिया है। इसके बाद यहाँ से ये बटन ऑन करेंगे। मशीन ऑन करने के बाद आप आवाज़ सुन ही सकते हैं, काफ़ी तेज़ आवाज़ करती है ये मशीन, क्योंकि वैक्यूम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है इसका। इसके बाद टेबल पे जो भी डर्ट वगैरह गिरी थी इसको ओपन करते हैं वो मैं क्लीन कर रही हूँ और बहुत ही ईजिली क्लीन हो जाती है। सक्शन काफ़ी हैवी है। यहाँ पे जो ये पॉइंट है इसको आगे पीछे करके आप सक्शन को थोड़ा बहुत घटा बढ़ा सकते हैं, बहुत ज़्यादा फ़र्क इससे नहीं आता है। साथ ही इसमें व्हील है तो उसको आगे पीछे करना काफ़ी ईजी है। एक्सटेंडेबल रॉड की वजह से इसको इस तरह से यूज़ करना काफ़ी आसान हो जाता है। तो ये देखिए इस तरह से ये है। यहाँ पर मैं कुछ ड्राई लीव्स डाल के दिखा रही हूँ और फिर आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से ये इसको वैक्यूम कर पा रहा है, कितना स्ट्रॉन्ग है कि नहीं। तो ये आप देख ही पा रहे हैं, ये देखिए बहुत ही ईजिली सारा का सारा जो डर्ट है वो इसके अंदर आ जाएगा। तो इस तरह से काफ़ी स्ट्रॉन्ग मशीन है, तो क्लीनिंग के लिए काफ़ी अच्छी है। सोफ़ा भी इससे आप आराम से ड्राई क्लीन और वेट क्लीन दोनों तरीके से कर सकते हैं। अभी मैं आपको ड्राई करके दिखा रही हूँ। तो ये देखिए आपको किसी भी कोने पर इसको लेके जाना है तो बहुत ईजीली आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जिस इसके डिफरेंट अटैचमेंट डिफरेंट स्पेस को क्लीन करने के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हैं। जैसे कि ये गद्दियाँ हैं, इसमें इस तरह की जो स्पेस बना हुआ है उसको क्लीन करने के लिए ये ब्रश वाला जो राउंड नोज़ल है इसका ये बहुत ज़्यादा काम आता है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। इसमें दो तीन अटैचमेंट और हैं स्मॉल वाले, वो भी आप डिफरेंट कॉर्नर में क्लीनिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, आप देख ही सकते हैं काफ़ी अच्छे से क्लीन हो रहा है। सोफ़ा एक्चुअली मैं रेगुलर बेसिस पे क्लीन करती रहती हूँ तो बहुत ज़्यादा डस्ट नहीं है इसमें, बट फिर भी काफ़ी अच्छे से ये क्लीन कर रहा है क्योंकि सक्शन काफ़ी अच्छा है तो बहुत अच्छे से डर्ट को खींच लेता है। इसके डिफरेंट अटैचमेंट का यूज़ करके आप छोटी से छोटी चीज़ और बड़ी से बड़ी चीज़ को क्लीन कर सकते हैं, डस्ट प्रूफ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइट्स होगी, पेंटिंग्स होगी, सभी को आप बहुत इजीली क्लीन कर सकते हैं। बट जब आप क्लीनिंग करें तो आप किसी भी ऑब्जेक्ट को होल्ड प्रॉपरली करके रखें क्योंकि स्ट्रॉन्ग सक्शन है तो काफ़ी प्रेशर लगता है और जो डर्ट है वो उसके बैग में इस तरह से इकट्ठी हो जाती है। तो अभी मैं आपको वेट क्लीनिंग करके दिखा रही हूँ। तो इसका जो इस तरह का ये डर्ट बैग है इसको आपको निकालना होगा। हेफा फिल्टर के साथ आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ये जो वाइपर है ये मैंने दूसरा वाला लगा दिया है। इसके बाद हम वेट क्लीनिंग करेंगे। तो, तो यहाँ पर जो दूसरी एक्सटेंडेबल रॉड थी इसकी वो भी मैंने अटैच कर दी। तो देखिए आप हाइट कितनी अच्छी हो गई है। यहाँ पर मैंने ये सोपी वाटर इस तरह से स्प्रेड कर दिया है और उसके बाद इसको हम क्लीन करेंगे तो आप देखेंगे विद इन मिनट ये एकदम ड्राई हो जाता है। इतनी उम्मीद मुझे नहीं थी, मुझे लगा था जस्ट ये पानी शक कर लेगा बट फ्लोर हल्का सा गीला लगेगा जैसे पोछे के बाद लगता है। बट आपको मैं दिखाती हूँ टिश्यू पेपर यहाँ पर लगाकर टिश्यू पेपर एकदम ड्राई है, यानी कि बिल्कुल भी इसमें पानी की बूंद नहीं दिखेगी। थोड़ा पानी मैंने और गिराया ताकि इसको अच्छे से चेक कर पाऊँ और आप देख सकते हैं स्ट्रॉन्ग सक्शन है, एक ही वाइप में पूरा पानी अंदर सक हो जाता है और काफ़ी अच्छे से फ्लोर भी क्लीन हो जाता है। यहाँ पर इस डेमोन्स्ट्रेशन में मैं आपको क्लीन करके नहीं दिखा रही हूँ, जस्ट दिखा रही हूँ कि इसकी सक्शन पावर कितनी स्ट्रॉन्ग है। इसके बाद यहाँ पर मैं आपको सोफ़ा भी क्लीन करके दिखाती हूँ। तो जो ये पफी है इसके ऊपर मैंने लिक्विड सोप लगा दिया है इस तरह से। इसको रगड़ने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट गीला करेंगे। मैंने बहुत ज़्यादा गीला नहीं किया है, अभी जस्ट आपको ट्रायल इसका दिखा रही हूँ। इसके बाद ये जो कारपेट ब्रश था उसको लगाकर अच्छे से रब किया है और बहुत अच्छे से ये क्लीन कर रहा था। यहाँ पर जो ड्राई कर रहा है ये सरफेस को वो 80% ड्राई कर रहा है, 20% आपको इसको फ़ैन के नीचे सुखाना पड़ेगा। अगर आप बहुत ज़्यादा इस तरह से रगड़ते हैं तो सोफ़े का फैब्रिक ख़राब हो सकता है, तो उसको बहुत ज़्यादा नहीं करें जितना ये कर रहा है। 80% में काफ़ी अच्छे से ड्राई रहता है, पानी आपको नहीं फील होगा, बट हल्की सी नमी लगेगी जो कि फ़ैन में एक दो मिनट में सूख जाती है। इसके बाद मेरे जो बेड का हेडबोर्ड था वो बहुत गंदा था, बहुत ज़्यादा धूल इसमें दिख रही थी, तो मैंने सोचा चलिए इसको क्लीन करके देखते हैं, इसमें से तो डर्ट डेफिनेटली निकलने वाली है काफ़ी सारी। तो वही सोपी वाटर मैंने ऑल ओवर इसमें लगा दिया है और यहाँ पर मैं दिखाती हूँ आपको पहले की हालत। वैसे तो उसका कलर थोड़ा सा वैसा है, कैमरे में नहीं आ रहा है, बट डर्ट काफ़ी ज़्यादा थी। इसको ड्राई तो वैक्यूम करती हूँ मैं काफ़ी बार, जो पानी वाला है वो मैंने इस पर कभी ट्राई नहीं किया, तो आज मैं वही ट्राई कर रही हूँ। और ये देखिए पूरा अच्छे से ये क्लीन हो रहा है। थो, थोड़ा पार्ट मैं आपको दिखा रही हूँ, आप देख ही पा रहे होंगे विजिबल रिजल्ट। तो उसका कलर थोड़ा ऐसा जो आपको कैमरे में नहीं पता चल रहा है, बट लास्ट में मैं आपको इससे निकलने वाली डर्ट दिखाऊंगी, फिर आपको इसका रिजल्ट पता चलेगा। इसके साथ ही मैट्रेस को भी मैंने इस तरह से ड्राई वैक्यूम कर दिया था, इस पर मैंने पानी का यूज़ नहीं किया। आप चाहे तो सोपी वाटर भी लगा सकते हैं। यहाँ पर एक्सीडेंटली जो पानी था मेरे पास वो नीचे गिर गया था, तो मैंने कहा चलो इसको भी आपको चेक करके दिखाती हूँ कि इसको ये किस तरह से ड्राई कर रहा है। अदरवाइज़ इस तरह से कभी पानी या सोपी वाटर गिर जाता है तो उसको क्लीन करना बहुत ही टफ हो जाता है। कुछ तो पानी अंदर चला गया, तो उसके लिए इस तरह से जो इसका पॉइंटेड नोज़ल है वो मैं यूज़ कर रही हूँ और थोड़ी ही देर में ये सारा एरिया एकदम क्लीन हो गया था। तो एक्सीडेंटली ही हुआ, बट आपको एक डेमोन्स्ट्रेशन मिल गया है। ये देखिए बिल्कुल ड्राई है सरफेस। अब मैं दिखाती हूँ उसका टैंक ओपन करके कि कितनी गंदगी थी। ये देखिए टैंक के अंदर भी, क्योंकि मैंने इसको ड्राई वैक्यूम भी किया तो सारी डर्ट यहाँ पे है, पानी में भी है, साथ ही हेपा फिल्टर भी काफ़ी ज़्यादा गंदा हो गया है। यहाँ पर आपको मैं डर्ट दिखाती हूँ, ये देखिए इतनी बारीक डर्ट, इसको आप कैसे भी चाहें तो क्लीन नहीं कर सकते हैं, इतनी डर्ट इसमें से निकली है। इसके बाद आप पानी देखिए, पानी का कलर बहुत गंदा है। इसका हेपा फिल्टर क्लीन करना काफ़ी इजी है, रनिंग वाटर के नीचे आप इसको क्लीन कर लीजिए। इसी तरह से ड्रम को भी मैंने क्लीन कर दिया है, एकदम क्लीन हो जाता है क्योंकि स्टेनलेस स्टील का है, तो इस तरह से इसकी क्लीनिंग काफ़ी ईजी है। स्ट्रॉन्ग सक्शन होने की वजह से किसी भी सरफेस को अगर आप वेट और ड्राई जैसे भी क्लीन करते हैं, बहुत अच्छे से वो डीप क्लीन हो जाती है। यानी कि आपको एक सेटिस्फेक्शन फील होगा कि यस, इस एरिया की मैंने डीप क्लीन की और ये बहुत अच्छे से क्लीन भी फील हो रहा है। इस तरह का आपको एक्सपीरियंस मिलेगा। तो उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, आपको पसंद आया हो। अगर किसी भी पॉइंट पर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। प्रोडक्ट रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं, वहाँ पर मैं लिंक और डिटेल छोड़ दूँगी। तो उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, आपको पसंद आया हो। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.